आज हम आप लोगों को जीन अभिव्यक्ति का नियमन अथवा regulation of gene expression अथवा इसी को प्रोटीन संश्लेषण का आनुवांशिक नियंत्रण कहते हैं के बारे में बताएंगे। तो पूरी जानकारी के लिए मेरा पूरा वीडियो लास्ट तक देखिए। चलिए शुरू करते हैं। तो जीवों के शरीर में होने वाली विभिन्न जैव प्रक्रियाएं एंजाइम द्वारा उत्प्रेरित एवं नियंत्रित होती हैं। अर्थात कोई भी जीव हो, उसके शरीर में जैसे पाचन है, उत्सर्जन है आदि ऐसी ही बहुत सी जैव प्रक्रियाएं एक विशेष प्रकार की प्रोटीन या एंजाइम के द्वारा शुरू होती हैं और कंट्रोल भी की जाती हैं। अब सवाल है कि ये एंजाइम कहाँ से आते हैं? तो एंजाइमों का संश्लेषण जीन्स के द्वारा होता है। जो एंजाइम होते हैं या जो प्रोटीन्स होते हैं, इनका संश्लेषण कहाँ होता है? जीन्स के द्वारा होता है। बता दें कि जीवाणुओं में जीन्स की संख्या लगभग में 500 से 8000 तक होती है इसके बीच में, या ये कह सकते हैं कि जो प्रोकैरियोट्स होते हैं उसमें 500 से लेकर के 8000 तक जीन्स पाए जाते हैं, जबकि यूकैरियोट्स में 12000 से लेकर के 1 लाख तक जीन्स पाए जाते हैं। अर्थात जितने भी बड़े जीवधारी होते हैं, यूकैरियोट्स होते हैं, उनमें किसी में 12000 तो किसी में 20000 तो किसी में 25000, ऐसे ही 1 लाख तक, मतलब 12000 से लेकर के 1 लाख के बीच में अलग-अलग जीवों में अलग-अलग जीन्स पाए जाते हैं। बता दें कि मनुष्य में लगभग जीन्स की संख्या 30,000 होती है। जो मनुष्य होता है इसमें जीन्स लगभग में कितने पाए जाते हैं? 30,000। अब सोचिए मनुष्य में इतने जीन्स पाए जाते हैं, यदि शरीर की सभी कोशिकाओं के सभी जीन्स सक्रिय हो जाएं तो क्या होगा? वास्तव में सभी जीन्स हमेशा सक्रिय नहीं रहते हैं। अगर सभी जीन्स की बात की जाए तो सभी जीन्स हमेशा एक्टिव नहीं रहते हैं। अब इस हिसाब से देखा जाए तो सामान्यतः प्रत्येक जीन लगभग निष्क्रिय अवस्था में होता है। अगर देखा जाए तो जो प्रत्येक जीन्स होता है वो निष्क्रिय अवस्था में होता है या इनएक्टिव होता है। जब किसी विशेष एंजाइम की जरूरत होती है, जब कोई विशेष एंजाइम की आवश्यकता होती है तो उससे संबंधित जीन सक्रिय हो जाते हैं। यानी जिस एंजाइम की जरूरत पड़ी तो उससे संबंधित जो जीन्स है वो सक्रिय हो जाता है और आवश्यकता अनुसार एंजाइम संश्लेषण पूरा होने के बाद पुनः से निष्क्रिय हो जाता है। कहने का मतलब ये हुआ कि सभी जीन्स सदैव सक्रिय नहीं होते हैं। जब किसी एंजाइम की जरूरत पड़ती है, होती है, तो उससे संबंधित जीन सक्रिय हो जाता है और एंजाइम बनने के बाद या बनाने के बाद फिर से वही जीन निष्क्रिय हो जाता है या इनएक्टिव हो जाता है। इस प्रकार से विशिष्ट एंजाइमों को बनाने वाले जीन्स को प्रेरित करने तथा अवांछनीय एंजाइमों के जीन्स को निष्क्रिय करने वाले प्रक्रम को ही प्रोटीन संश्लेषण का आनुवांशिक नियंत्रण अथवा जीन अभिव्यक्ति का नियमन कहते हैं अथवा इसे ही जीन प्रकटन का नियमन भी कहा जाता है। तो एंजाइम का बनना या प्रोटीन्स का बनना कहिए, एक ही बात हुई। चलिए अब आते हैं जीन प्रकटन के नियमन के स्तर पर। तो जीन प्रकटन या अभिव्यक्ति के नियमन के चार स्तर हैं। चार स्तरों में कौन कौन से? पहला है जीन अनुलेखन अथवा इसी को अनुलिपिकरण कहा जाता है या ट्रांसक्रिप्शन लेवल कहा जाता है। तो यूकैरियोटिक कोशिकाओं में डीएनए के साथ बाइंडिंग प्रोटीन्स होते हैं। जो डीएनए होता है इसके साथ बाइंडिंग प्रोटीन्स होती हैं। बाइंडिंग प्रोटीन्स के डीएनए के साथ लगे रहने पर जीन्स निष्क्रिय होते हैं, उनसे आरएनए का ट्रांसक्रिप्शन नहीं होता है। इसलिए बाइंडिंग प्रोटीन्स के द्वारा आवश्यकता अनुसार सक्रिय जीन निष्क्रिय तथा निष्क्रिय जीन सक्रिय किए जा सकते हैं। कुल मिलाकर कहने का मतलब यह है कि जो बाइंडिंग प्रोटीन होती है इसी से जो निष्क्रिय जीन है उनको सक्रिय और जो सक्रिय जीन है उनको निष्क्रिय किया जा सकता है। इस प्रकार से जीन्स से आरएनए के ट्रांसक्रिप्शन की दर को घटाया या बढ़ाया जा सकता है। यानी इस प्रकार से जीन के द्वारा ही जो आरएनए का ट्रांसक्रिप्शन होता है उसकी दर को घटाया अथवा बढ़ाया जा सकता है। फिर दूसरा है उत्तर अनुलेखन या उत्तर अनुलिपिकरण पर। तो इसके अंतर्गत क्या है कि डीएनए के ट्रांसक्रिप्शन से बनी आरएनए की प्राथमिक प्रतिलिपि सक्रिय नहीं होती है। जो डीएनए के ट्रांसक्रिप्शन से आरएनए की प्रतिलिपि बनती है, कॉपी बनती है, वो सक्रिय नहीं होती है। इसकी प्रोसेसिंग होती है। प्रोसेसिंग यानी संसाधन चलता है इसका, तो प्रोसेसिंग होती है। प्राथमिक एमआरएनए प्रतिलिपि यदि संसाधन के बजाय या प्रोसेसिंग के बजाय विघटित हो जाए, खत्म हो जाए, विलीन हो जाए, तो सक्रिय एमआरएनए बन नहीं पाता है और प्रोटीन संश्लेषण रुक जाता है। इसलिए एमआरएनए या आरएनए प्रतिलिपि के अनुलेखन की दर या ट्रांसक्रिप्शन की दर को घटा या बढ़ाकर प्रोटीन संश्लेषण की दर को नियंत्रित किया जा सकता है या कंट्रोल किया जा सकता है। अगला स्टेप है अनुवादन स्तर या ट्रांसलेशन लेवल। तो राइबोसोम पर एमआरएनए अणु से पॉलीपेप्टाइड श्रृंखला या पॉलीपेप्टाइड चेन के ट्रांसलेशन स्तर पर या अनुवादन स्तर पर भी नियंत्रण किया जा सकता है, कंट्रोल किया जा सकता है, या संश्लेषण की दर को घटाया अथवा बढ़ाया जा सकता है। तो कुल मिलाकर के अनुवादन स्तर या ट्रांसलेशन के अंतर्गत क्या है कि राइबोसोम पर जो एमआरएनए अणु होते हैं इनकी पॉलीपेप्टाइड श्रृंखला के अनुवादन पर या ट्रांसलेशन को भी घटाया या बढ़ाया जा सकता है। फिर अंतिम है उत्तर अनुवादन स्तर। तो इसके अंतर्गत संश्लेषित पॉलीपेप्टाइड श्रृंखला सक्रिय नहीं होती हैं, इसको द्वितीयक व तृतीयक संरचना में बदलना आवश्यक होता है। इस स्तर पर पॉलीपेप्टाइड श्रृंखला का विघटन होने पर प्रोटीन नष्ट हो जाती है अथवा कहें तो इसके रूपांतरण के समय बदलाव होने पर प्रोटीन की भूमिका बिल्कुल बदल जाती है।